आज की वीडियो में हम YouTube shorts पे आने वाले copyright claim के बारे में बात करने वाले हैं। तो क्या हाल है दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं YouTube shorts पर आने वाले copyright claim के बारे में। अब इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि आप YouTube shorts पर Music किस किस तरह से लगा सकते हैं, मतलब कि YouTube shorts की Music वाली library से कैसे लगा सकते हैं या फिर किसी और के shorts में जो साउंड है, जो Music है, उससे यूज़ करके कैसे लगा सकते हैं। और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को जाकर भी देख सकते हैं। अब shorts में Music लगाने के बाद सबके शॉर्ट पर copyright claim आने लगा, तो सब लोग परेशान हो गए कि आखिर ये क्यों हो रहा है और इससे चैनल पर कोई ख़तरा तो नहीं होगा। अब एक और सवाल जो कई लोगों ने पूछा है वो ये है कि shorts में जो Music है वो सिर्फ पंद्रह सेकंड तक ही लग रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो इन सब सारे सवालों का जवाब जानने के लिए हम सीधे यूट्यूब के सपोर्ट पेज पर चलेंगे और वहाँ देखेंगे कि यूट्यूब ने इन सब चीज़ों के बारे में क्या लिखा है। तो यहाँ पर थर्ड पॉइंट के नीचे जो नोट लिखा हुआ है वहाँ पर यूट्यूब ने साफ-साफ लिखा है कि अगर आप YouTube shorts के library से Music लेते हैं या फिर किसी और के shorts से Music लेते हैं तो वो सिर्फ पंद्रह सेकंड तक ही लिमिटेड रहेगा। तो ये चीज़ ऑफिशियली है, इसलिए इसमें कुछ नहीं किया जा सकता। लेकिन फिर भी अगर आप साठ सेकंड तक Music चाहते हैं तो फिर आपको नॉर्मली वीडियो को रिकॉर्ड एंड एडिट करके उसमें Music लगाना पड़ेगा और उसको फिर जिस तरह से आप कोई रिकॉर्डेड वीडियो को शॉर्ट में अपलोड करते हैं उस तरह से आपको अपलोड करना पड़ेगा। अब यहाँ पर एक सवाल आ जाता है कि अगर हम वैसे अपलोड करेंगे तो copyright claim आ जाएगा। तो यार ऐसे भी तो copyright claim आ ही रहा है अगर आप shorts के library से कोई Music ले रहे हैं तो। अब बात करते हैं कि YouTube shorts से अगर हम Music ले रहे हैं तो उस पर कॉपीराइट क्यों आ रहा है। तो इसके लिए हम फिर से चलते हैं यूट्यूब के सपोर्ट पेज पर और वहाँ पर देखते हैं कि इन्होंने क्या चीज़ लिखा है। यहाँ पर इन्होंने साफ लिखा है कि the music and sound found in our library are free to use but only for personal non commercial use unless you have the appropriate licenses. मतलब कि जो Music यहाँ पर दिया गया है वो सिर्फ आपके पर्सनल यूज़ के लिए है, मतलब कि shorts बनाइए और मज़े कीजिए, ये कमर्शियल यूज़ के लिए नहीं है। मतलब कि इन सॉन्ग्स को यूज़ करके आप पैसे नहीं कमा सकते हैं, मोनेटाइज नहीं कर सकते हैं, इसलिए वहाँ पर copyright claim आ जाता है। अब अगला सवाल आता है कि क्या इससे चैनल पर कोई ख़तरा तो नहीं है? तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं, आपके चैनल पर कोई ख़तरा नहीं है, आपका चैनल बिल्कुल सेफ है। इसका सिर्फ इतना सा मतलब है कि आप अगर shorts library से Music ले रहे हैं तो आप उसे मोनेटाइज नहीं कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपका shorts आगे जाकर जब मोनेटाइजेशन हो तो आपका shorts भी मोनेटाइज हो पाए, तो उसके लिए आप कॉपीराइट मटेरियल जो है वो यूज़ मत कीजिए, कॉपीराइट सॉन्ग्स जो है वो उसे यूज़ मत कीजिए। चैनल पर खतरा तब आता है जब आपके चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक आता है। copyright claim और कॉपीराइट स्ट्राइक दो अलग-अलग चीज़ें और इनके बारे में किसी और वीडियो में आगे डिटेल से बात करेंगे। तो I hope आपको सारे आंसर्स मिल गए होंगे, लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना सवाल लिख सकते हैं, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि अगली बार जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यार फिर मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय।